इन दिनों मीडिया चैनल्स के खिलाफ याचिका दायर करने के बाद बॉलीवुड दो भागों में बटा नजर आ रहा है। अड़तीस प्रोडक्शन हाउसेस ने अर्नब गोस्वामी सहित चार पत्रकारों पर बॉलीवुड के लिए गलत शब्दों का प्रयोग करने का आरोप लगाया है। वहीं लोगों ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए बॉलीवुड फिल्मों में दिखाई जाने वाली अश्लीलता को लेकर बॉलीवुड को उल्टा ही घेरे में ले लिया है। बॉलीवुड डायरेक्टर Vivek Agnihotri ने एक ट्वीट करते हुए लिखा कि क्या जनता भारत के संगीत, गीत, भाषा, कला, रचनात्मक, सामाजिक ताने बाने और संस्कृति को नष्ट करने के लिए बॉलीवुड पर मुकदमा चलाएगी। इस ट्वीट के रिप्लाई में एक्टर निखिल, जिन्होंने Vivek Agnihotri की फिल्म Hate Story में काम किया था, उन्होंने लिखा, sir you and I made hate story together, बहुत ट्रोलिंग होगी हमारी, शांत हो जाओ। Vivek Agnihotri ने भी इसके रिप्लाई में देरी नहीं की और ट्वीट किया, but there are two differences Nikhil. पहला, जब मुझे बोलना चाहिए तब मैं ट्रोलिंग के डर से शांत नहीं बैठूंगा, और दूसरा कि जहां मुझे अपनी गलती का एहसास हुआ मैंने बॉलीवुड की उस कंपनी को छोड़ दिया। Hate Story नाम की जिस फिल्म का डायरेक्शन Vivek Agnihotri ने किया था वो फिल्म 2012 में रिलीज हुई थी, जिसमें लीड एक्टर्स थे Nikhil Dwiedi, Gulshan Devaiaah और पाउमी डैम। ये एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी जिसमें कुछ बोल्ड सीन्स भी रखे गए थे। बॉलीवुड में इस वक्त एक तबका ऐसा है जो इन 38 प्रोडक्शन हाउसेस से इत्तेफाक नहीं रखता। उन्हीं में से एक है डायरेक्टर Vivek Agnihotri. अपनी चर्चित फिल्म द ताशकंद फाइल और Buddha in a traffic jam को लेकर वो खासे चर्चा में रहे। Buddha in a traffic jam film में उन्होंने शहरी नक्सलियों को उजागर किया था, जिसके कारण उनके फिल्म को रिलीज होने में भी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। इसी प्रकार से लाल बहादुर शास्त्री की मौत पर बनाई उनकी फिल्म द ताशकंद फाइल्स को भी ज्यादा थिएटर में रिलीज नहीं होने दिया गया, लेकिन इस फिल्म को लोगों ने बेहद पसंद किया था। इन दिनों वो कश्मीर फाइल्स नामक फिल्म पर काम कर रहे हैं, जो कि 1990 में कश्मीरियों पर हुए अत्याचार की कहानी को दर्शाएगा। सूत्रों के अनुसार इसकी शूटिंग भोपाल में चल रही है। इसी तरह की तमाम जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।